ये तो हम आपको हमेशा ही बताते हैं कि ग्रह नक्षत्रों में आई चाल की बदलाव की वज़ा से कई राशियों को इसका सुख मिलता है तो कई राशियों को समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है ये पूरी तरह से निर्भर करता है आपकी कुंडली के उपर जी हाँ क्रह गोचर में आए ये बदलाव अगर आपकी कुंडली के अनुकूल होते हैं तो इससे आपको बहुत जादा फायदा होता है लेकिन अगर यही बदलाव आपकी कुंडली के अनुकूल ना हो तो आपको परिशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है और अब ऐसा ह कोई चंचार राशी वाले लोगों के साथ होने जा रहा है जी हां बहुत ही ज्यादा सतरक रहने की इन्हें जरूरत है क्योंकि अब कोई नुकसान होता हुआ दिखाई पड़ रहा है जो पैसे आपने किसी को उधार दिये हुए हैं वो पैसे आपके डूब सकते हैं वहीं घर में मनमोटाव बना रहेगा अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में किसी तरह का कोई कलह कलेश ना हो आपका कोई नुकसान ना हो तो भagवान ईश्वर की भक्ति में लीन रहे और सदै भी अपने मन में सकारात्मक विचार लेकर आए क्योंकि अगर आप अपने मन में नकारा तो वो राशियां कुछ इस प्रकार से हैं सिंग, वरिशिक, मीन और तुला। इसी तरह रोजान आपने राशियों के बारे में जानने के लिए देखते रहे हमारा चानल और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले।